नमस्कार, स्वागत है आप सभी का जयपुर बूंदी सूरजगढ़ की सभाओं में। कांग्रेस का कहना है कि काफ़ी भीड़ इकट्ठा हुई। कांग्रेस के नेता इसको राहुल गांधी की लोकप्रियता बता रहे हैं, लेकिन सच्चाई कुछ और है। दरअसल पिछले दो दिनों से खबर आ रही थी कि कांग्रेस में शामिल होने के लिए कुछ निर्दलीय विधायक है वो कांग्रेस के मंच पर आ रहे हैं और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी सहित अन्य पार्टियाँ भी कांग्रेस के मंच पर शिरकत करेगी। इस कारण वहाँ पर लोग हैं वो देखने गए थे कि कौन सी पार्टी कांग्रेस के साथ मंच पर आती है और कौन सी नहीं। राहुल गांधी के भाषण की बात करें तो जयपुर, बूंदी, सूरजगढ़ तीनों जगह में एक ही भाषण था। ऐसा लग रहा था कि राहुल गांधी भाषण रट कर आए हैं और पूरा दिन इस एक भाषण के सहारे ही दिन है वो निकालना है। वहाँ मौजूद लोगों से हम बात की तो ज़्यादातर भीड़ आसपास के क्षेत्रों से थी। दरअसल दूर से बहुत कम लोग सभा में आए। सभा में मौजूद लोग न तो ज़्यादा राहुल गांधी के भाषण की तारीफ की और न ही मुख्यमंत्री गहलोत के भाषण की। हालाँकि सचिन पायलट के भाषण की लोग तारीफ करते ज़रूर नजर आए। लोगों की निगाहें मंच पर इसलिए टिकी हुई थी क्योंकि लोग ढूंढ रहे थे कि मंच पर कौन-कौन सी पार्टी राहुल के साथ गठबंधन करती है। तो आप देश और दुनिया की तमाम न्यूज़ सबसे पहले पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।